नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। फिटमेंट फैक्टर पर आई ताज़ा अपडेट, जाने कब बढ़ेगी कर्मचारियों की सैलरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि कर्मचारियों को फिटमेंट फैक्टर पर जो बढ़ोतरी होगी उसकी खुशखबरी कब मिलेगी। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को हाल ही में चार प्रतिशत महंगाई भत्ते का तोहफा मिला है। अब आने वाले दिनों में इनके लिए कई तोहफे तैयार हो रहे हैं। इनमें से एक फिटमेंट फैक्टर है। सरकार अगले साल तक इसमें भी इजाफा कर सकती है। इसे लेकर हलचल शुरू हो चुकी है। सरकारी कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर को लेकर अपडेट सामने आई है। सरकार इसकी समीक्षा करेगा, अगले साल तक बढ़ाने पर फैसला ले सकती है। इससे कर्मचारियों की बेसिक सैलरी में जबरदस्त इजाफा होगा। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को अब जल्द ही फिटमेंट फैक्टर पर खुशखबरी मिलेगी। दोस्तों, साल 2023 में फिटमेंट फैक्टर में इजाफा नहीं होगा, लेकिन साल 2024 में इसकी समीक्षा करके बढ़ाया जा सकता है। हालांकि सरकार की तरफ से इसको लेकर कोई भी पुष्टि सामने नहीं आई। वह विभाग अभी इस पर मंथन करेगा। साथ ही सिफारिशों को वित्त मंत्रालय के पास भेजा जा सकता है। वहीं अगले साल नए वेतन आयोग का भी गठन हो सकता है। ऐसी स्थिति में उस वक्त ही फिटमेंट फैक्टर पर भी फैसला लिया जा सकता है। फिटमेंट फैक्टर पर अगले वेतन आयोग तक कोई फैसला होने की संभावना नहीं है। दोस्तों, अगला वेतन आयोग कब आएगा यह कहना भी मुश्किल है, लेकिन सरकार की कोशिश है कि अगले साल केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में रिवीजन हो जाए। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए फिटमेंट फैक्टर काफ़ी अहम रोल माना जाता है। इसके आधार पर तय होती है उनकी सैलरी। दोस्तों, कर्मचारी की न्यूनतम सैलरी में कितना इजाफा होगा ये फिटमेंट फैक्टर पर ही तय किया जाता है। दोस्तों, सातवें वेतन आयोग की सिफारिश के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में भत्तों के अलावा बेसिक सैलरी में फिटमेंट फैक्टर से ही इजाफा होता है। पिछली बार फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में ढाई गुना से ज़्यादा बढ़त हुई थी, लेकिन कर्मचारियों की डिमांड थी कि फिटमेंट फैक्टर को और बढ़ाया जाए जिससे उनकी बेसिक सैलरी में अच्छा खासा इजाफा हो। सरकार का फिलहाल इस पर कोई भी मूड दिखाई नहीं दे रहा। दोस्तों, सातवें वेतन आयोग की सिफारिश के मुताबिक फिलहाल फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात है। केंद्रीय कर्मचारियों की बेसिक सैलरी को सातवें वेतन आयोग के फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात से गुणा करके निकाला जाता है। सातवां वेतन आयोग लागू होने के बाद से छठे वेतन आयोग के पे बैंड में ग्रेड पे जोड़कर मूल वेतन बना जाता है, जिसमें करंट एंट्री लेवल की सैलरी को फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात से गुणा करके निकाला जाता है। इसे कर्मचारियों की पे बैंड के हिसाब से सैलरी तय की जाती है। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को मौजूदा व्यवस्था में दो दशमलव पाँच सात फिटमेंट फैक्टर मिल रहा है। इसके आधार पर न्यूनतम सैलरी अठारह हजार रुपये है। अगर इसे बढ़ाकर तीन किया जाता है तो बेसिक सैलरी इक्कीस हजार रुपये हो जाएगी। वहीं अगर इसे बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ कर दिया जाता है तो सैलरी में पच्चीस हज़ार सात सौ साठ रुपये की बढ़ोतरी होगी। वहीं अगर कर्मचारी की डिमांड पर इनका फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव छः आठ कर दिया जाता है तो न्यूनतम सैलरी छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।